अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। अच्छा जी, ये शाम का टाइम है और हमारे घर दो बच्चियाँ आई हुई हैं जो कि हमारे से ट्यूशन लेंगी। तो क्योंकि शाम के टाइम वैसे भी फ्री होते हैं तो हमने कहा हम ऐसे ही पढ़ा दिया करेंगे। तो आज जो है हमारी काम वाली बच्चियाँ भी आई हुई हैं और मौसम बहुत अच्छा है और आज मेरी बहन भी आ गई थी। आज जो है खूब ही रौनक लगी रह गई है। बहन मेरी आ गई थी तो शाम की चाय बाहर ही बैठ कर पी थी और जो है मौसम बहुत ही प्यारा हो गया है। अब मौसम चेंज हो गया है, काफ़ी फ़र्क पड़ गया है मौसम में और ठंडी ठंडी हवा भी चल रही थी। आज मेरी bhaanji ki birthday भी है तो मेरी बहन कह रही थी कि आज मैंने केक काटना है तो वो यहीं पे आ गई थी। तो बस जी, पिछले हफ़्ते भांजे की बर्थडे थी और इस हफ़्ते जो है मेरी bhaanji ki birthday है। तो बस जस्ट केक ही काट लिया था और फिर मैंने सोचा कि Macroni बना लेती हूँ।
अच्छा जी, ये आज मैं बना रही हूँ Macroni और सब्ज़ी मैंने काट के रख दी है। ये बंद गोभी काटी है मैंने, शिमला मिर्च और कैरेट और साथ में ही ये चिकन है बोनलेस, ये मैंने लिया है और साथ ही मैं Macroni बॉईल कर रही हूँ। बस इसमें Macroni बॉईल कर लूँगी मैं और जैसे ही Macroni मेरी जो है बॉईल हो जाएगी तो उसके बाद मैं फिर बनाती हूँ Macroni.
अच्छा जी, अब चिकन को जो है वो ऑयल में फ्राई कर लूँगी और जैसे ही चिकन फ्राई होगा तो इसमें यखनी डाल दूँगी। और Macroni भी मेरी बॉयल हो गई थी और बहुत अच्छी बॉयल हुई थी। चिकन मेरा जो है वो फ्राई हो गया है। अब मैं इसमें डाल दूँगी यखनी। यखनी से ये है कि फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है और इस यखनी के पानी में ही जब चिकन गल जाएगा तो इसमें मैं डाल दूँगी सब सब्ज़ियाँ ऐड कर दूँगी। और सब सब्जियों को मैं फ्राई कर लूँगी और हल्का फुल्का सा फ्राई करूँगी। बस ये जैसे ही मेरी सब्ज़ियाँ फ्राई हुई हैं तो अब मैं इसमें सब स्पाइस डाल दूँगी। और इसमें मैंने डाला था नमक, ब्लैक पेपर और थोड़ा सा मैंने इसमें चाइनीज़ नमक डाला था। और साथ में ही मैं डाल दूँगी साथ ही में मैं डाल दूँगी सोया सॉस, सिरका और फिर इसके बाद मैं Macroni ऐड कर दूँगी।
बस ये Macroni मेरी जो है बहुत ही अच्छी बनी थी। अच्छा, इसमें मैंने ना रेड मसाला डाला था, कुटा हुआ कुटा हुआ लाल मसाला डाला था, थोड़ा सा मैं स्पाइसी करना चाह रही थी। आज जो है मेरी bhaanji ki birthday थी, तो मैंने कहा आज Macroni बना लेती हूँ। तो बच्चे भी शौक़ से खाते हैं Macroni और हम बड़े भी शौक़ से खा लेते हैं। बस ये हमें इमरजेंसी पता चला था कि बहन मेरी आ रही है, तो फिर बस जल्दी जल्दी से सिर्फ Macroni ही बना ली थी। आसानी से बन गई थी और जल्दी भी बन गई थी। बस जी, इसके बाद मैं अब ऐड कर रही हूँ Macroni और अब मैं इसको कर लूँगी मिक्स। बस थोड़ी देर में इसे दम पे रखूँगी और Macroni मेरी रेडी हो गई थी। हम सब ने बहुत शौक़ से खाई थी Macroni. बहुत ही यमी बनी है, बहुत ही टेस्टी। अच्छा जी, खैर से जो मेरी भांजी है वो सात साल की हो गई है और केक बहुत ही मज़ेदार था, बहुत यमी था केक, क्योंकि ये कोकोनट फ्लेवर था और कोकोनट फ्लेवर मुझे बहुत ही पसंद है और बच्चों ने भी शौक़ से खाया था। बस ये अब बच्चे Macroni खा रहे हैं क्योंकि उस वक्त तो बच्चों ने नहीं खाई और मैंने ही टेस्ट की थी। बस सोना हलवा मंगवा लिया था क्योंकि ये हमने बाहर भेजना था, तो इसमें से एक डब्बा तो हमने अपने लिए मंगवाया था क्योंकि हमने भी टेस्ट करना था, क्योंकि बच्चे कह रहे थे कि नहीं हमने भी खाना है, तो फिर हमने शुक्र है कि एक डब्बा एक्स्ट्रा ले लिया था। और ये बहुत ही मशहूर है ये अहमद वालों का मुल्तान में सोन हलवा, और बहुत ही टेस्टी होता है। अच्छा जी, फिर नेक्स्ट दिन हम चले गए थे बहन के घर, क्योंकि मेरी बहन कह रही थी कि मैंने बर्थडे वाले दिन आपको कोई चीज़ नहीं खिलाई, Macroni तो हमने घर में बना ली थी, तो बच्चे ज़िद कर रहे थे कि हमने पिज़्ज़ा खाना है। तो फिर मेरी बहन ने कहा था कि आज आप मेरे घर आ जाओ तो मैं आपको पिज़्ज़ा खिला देती हूँ, बच्चे खुश हो जाएंगे। और बच्चे भी कब से कह रहे थे कि आपने itne din हो गए हैं चक्कर नहीं लगाया, तो फिर हम बहन के घर आ गए थे। अच्छा जी, जैसे ही हम बहन के घर आए थे तो मेरे कज़न भी आए हुए थे, मेरे मामू के बेटे, तो वो भी अम्मी से मिलने आ गए थे। हम जब भी आएँ, अगर मेरे मामू के बेटे आए हुए हों तो वो ज़रूर ही मिलते हैं अम्मी से।
बस बहन ने भी घर की सेटिंग चेंज की थी, तो हमें कह रही थी कि आओ, हमें बुला रही थी कि मैं सेटिंग चेंज कर रही हूँ तो देखो किस तरह से करूँ। बच्चे तो बहुत ही खुश थे। हम जब भी जाएं तो बच्चों की तो खुशी की इंतहा नहीं होती। और बच्चे जो हैं बेडरूम में बैठे अपनी मस्तियाँ कर रहे थे। और अम्मी को ये था कि हम बाहर बैठते हैं लॉन में। अम्मी कब से कह रही थी कि लॉन में बैठते हैं, क्योंकि ज़रा शाम के टाइम जो है मौसम में ज़रा फ़र्क था उस दिन, और बाहर मौसम बहुत ही अच्छा था लॉन में, तो फिर हम लॉन में ही चले गए थे। और बहन बना रही थी चाय, और चाय के बग़ैर हमारा गुजारा नहीं है। बस जी हम फिर आ गए थे लॉन में और लॉन में ही बैठ गए थे। बाहर मौसम ज़्यादा अच्छा हो रहा था बानिस्बत के अंदर। अच्छा जी, मेरी कज़न के बच्चे हैं वो भी इसी साइड पे आ गए थे, लॉन वाली साइड पे, और बहुत ही मज़ा आया, सब मिल के बैठे और बहुत ही इंजॉय किया। शाम का टाइम वैसे भी ठंडी ठंडी हवा फिर चलने लग गई थी। और फिर बहनोई भी मेरे आ गए थे शाम को। और फिर बहन मेरी ने पिज़्ज़े मंगवा लिए थे। बच्चे कब से कह रहे थे कि मेरे भांजे की भी बर्थडे गुज़री है और फिर अब bhaanji ki भी थी, तो आप हमें खाला कोई चीज़ खिलाएं। तो आज फिर मेरी बहन ने फिर कहा था बच्चों को कि मैं आज पिज़्ज़े मंगवा के दूंगी आप लोगों को। जी फिर पिज़्ज़ा एंजॉय किया हमने। अच्छा जी, इसके साथ ही मैं चाहती हूँ इजाज़त। इंशाअल्लाह ताला मिलूँगी नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।